गुस्साए प्रेमी ने प्रेमिका के चेहरे पर एसिड फेंक दिया। ऐसी खबरें तो आपने बहुत सुनी होंगी, लेकिन यूपी से एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है, जहां प्रेमिका ने प्रेमी के चेहरे पर टॉयलेट साफ करने वाला तेजाब फेंक दिया, जिसके बाद प्रेमी समेत और भी कई लोग घायल हो गए और प्रेमी के रिश्तेदारों ने प्रेमिका को पकड़कर उसकी जमकर सुताई कर दी। क्या है पूरा मामला विस्तार से बताएंगे, बने रहे वीडियो के अंत तक। नमस्कार, मैं गगनदीप और आप सब देख रहे हैं City Web news. Uttarpradesh के बलिया से एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है, जहां बारात लेकर निकले दूल्हे पर उसकी गर्लफ्रेंड ने तेजाब फेंक दिया। घटना में दूल्हे का हाथ झुलस गया, वहीं तीन महिलाएं घायल हो गई। तेजाब फेंककर भाग रही गर्लफ्रेंड को भीड़ ने पकड़ लिया और उसकी जमकर पिटाई कर दी गई। सूचना देकर उसे पुलिस के हवाले कर दिया गया। आरोपी गर्लफ्रेंड अपने boyfriend की शादी से नाराज चल रही थी और उससे बदला लेना चाहती थी। यह पूरा मामला बलिया जिले के बासंडी रोड थाना क्षेत्र के डुमरी गांव का है, जहां बीते दो साल से एक ही जाति के युवक युवती के बीच में लव अफेयर यानी कि प्रेम प्रसंग चल रहा था, लेकिन इन दोनों की शादी नहीं हो सकी। जब युवक का विवाह कहीं और तय हो गया तो प्रेमिका पूरी तरह से अपना आपा खो बैठी। शादी के ठीक पहले दूल्हे के चेहरे पर प्रेमिका ने एसिड फेंककर बवाल मचा दिया। मंगलवार को देर शाम डुमरी गांव से बारात लेकर दूल्हा परछावन के लिए निकला तो उसकी शादी से नाराज प्रेमिका बदला लेने के लिए खूब सज धज कर उसके बारात में पहुंच गई। कहा जा रहा है कि नाराज प्रेमिका पॉलीथीन में टॉयलेट साफ करने वाला एसिड छुपाकर लाई थी। जैसे ही डीजे पर डांस शुरू हुआ तो दूल्हे के चेहरे पर प्रेमिका ने तेजाब फेंक दिया। तेजाब चेहरे से जब जमीन पर गिरा तो पूरा माहौल धुआं धुआं सा हो गया। घटना की जानकारी पर बासंडी रोड पुलिस मौके पर पहुंची। भीड़ ने आरोपी युवती को पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस ने युवती के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है, उसे पूछताछ की जा रही है। इधर घटना के बाद गांव में हंगामा हो गया। लोगों का कहना है कि आरोपी युवती उसी गांव की रहने वाली है। दोनों के बीच कई वर्षों से प्रेम संबंध थे। इस मामले में अपर पुलिस अधीक्षक अनिल कुमार झा का कहना है कि 23 अप्रैल की शाम 6 बजे ग्राम डुमरी में राकेश बिंद की बारात बेलथरा रोड जानी थी। गांव की ही एक लड़की, जिसका लड़के से प्रेम संबंध बताया जा रहा है, उसके द्वारा एक पॉलीथीन में तरल पदार्थ लेकर उसके ऊपर फेंका गया था। उसने जलन की शिकायत की और अस्पताल में सामान उपचार के बाद उसे घर भेज दिया गया। बाद में लड़के के परिजन बारात लेकर चले गए। परिजन की तहरीर के आधार पर मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई की जा रही है। यह खबर आपको कैसी लगी, अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर जानने के लिए बने रहें City Web न्यूज़ पर।